उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेन्द्र सिंह रावत के ट्वीट से छेड़छाड़ को लेकर अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के आदेश दे दिए गए हैं। बता दें कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर किए गए ट्वीट में अमर्यादित शब्दों का प्रयोग कर किसी शख्स ने उसे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। डीआईजी ने इस मामले में कैंट कोतवाली पुलिस को कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री त्रिवेन्द्र सिंह रावत ने गुरुवार सुबह व्यक्तिगत Twitter अकाउंट से नेताजी सुभाष चंद्र बोस को जन्म दिवस पर श्रद्धासुमन अर्पित करते हुए एक ट्वीट किया था। आरोप है कि किसी शरारती तत्व ने ट्वीट में छेड़छाड़ कर पोस्ट एडिट की और फिर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। तो छेड़छाड़ की गई है सीएम त्रिवेन्द्र सिंह रावत के ट्वीट से। दरअसल नेताजी सुभाष चंद्र बोस की कल जयंती थी और उन्हीं को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए, उनके योगदान को याद करने के लिए कल उन्होंने एक पोस्ट किया था, लेकिन इसी पोस्ट से छेड़छाड़ की गई और इसके बाद शिकायत की गई है। अज्ञात लोगों के खिलाफ कार्रवाई के आदेश यहाँ पर दिए गए हैं। अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया था। तो हम आपको वो दोनों ट्वीट दिखा रहे हैं जो पहले किया गया था और उसके बाद जो एडिट किया गया है। और एक बार फिर से पंकज पवार हमारे साथ देहरादून से ब्यूरो चीफ यहाँ पर जुड़ गए हैं। पंकज जी, अभी तक क्या कोई कार्रवाई इस पर हो पाई है?
देखिए, अगर कहा जाए तो मुख्यमंत्री कार्यालय की तरफ से ये आदेश दे दिए गए हैं डीआईजी और एसएसपी देहरादून को कि इस मसले पर जो आईटी एक्ट के तहत जो भी मुकदमा दर्ज करवाना है वो किया जाए। लेकिन साफ तौर पर लगता है कि मुख्यमंत्री की छवि को धूमिल करने की कोशिश कुछ जो असामाजिक तत्व हैं वो कर रहे हैं। इसलिए मुख्यमंत्री के जो ट्वीट है उसमें
पंकज जी, क्या ये समझ सकते हैं कल जो यहाँ पर चेतावनी दी थी सख्त शब्दों में सीएम त्रिवेन्द्र सिंह रावत के जरिए, उसके बाद ये छेड़छाड़ की गई होगी, कोशिश रही होगी?
नहीं, वो तो पहले ही छेड़छाड़ हो चुकी थी, वो तो मुख्यमंत्री का बयान तो बाद में आया था, लेकिन फिर भी कोशिश पिछले काफी समय से मुख्यमंत्री की छवि को धूमिल करने की चल रही है कि उनके खिलाफ किसी न किसी तरीके का प्रोपेगेंडा चलाया जाता है।
हम्म।
उसके अलावा मुख्यमंत्री की जो पोस्टें होती हैं उससे छेड़छाड़ की जाती है और मुख्यमंत्री के कुछ पोस्टों को तो बहुत अमर्यादित तौर पर उनको प्रेजेंट किया जाता है।
जी। हम्म।
तो ये मुख्यमंत्री की जो ये Twitter हैंडल है उसको भी हैक किया गया और मुख्यमंत्री ने जिस तरीके से सुभाष चंद्र बोस के लिए एक एक बहुत ही अच्छा संदेश लिखा था, उसको किस तरीके से उसमें बदल कर उसको दूसरा एक पोस्ट डाल दिया गया, वो आर नाइन के दर्शकों के सामने है।
हम्म।
तो साफ तौर पर नजर आता है कि उसमें छेड़छाड़ की गई है और उसी समय पर आठ बजकर इकचालीस मिनट पर सुबह के समय पे अगर मुख्यमंत्री स्वाधीन अगर सुभाष चंद्र बोस के लिए डालते हैं तो उसी समय पर वो कैसे दूसरा पोस्ट डाल सकते हैं।
जी। हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि उनकी उससे छेड़छाड़ हुई है और अब इस पर मुकदमा दर्ज होने के लिए आदेश हो गए हैं।
जी।
और जो नदीम अतहर हैं, जो जो एसएसपी के जो अधिकारी हैं, उन वो इस पूरे मामले की जांच करेंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल, और उम्मीद है कि जो भी यहाँ पर है असामाजिक तत्व जिन्होंने इस तरह से पोस्ट को बदला है उन पर जल्द कार्रवाई हो।
कुल मिला।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका पंकज हमारे साथ जुड़ने के लिए।